नमस्कार मेरा नाम है सुनिल गुमार और आप देख रहे हैं तलाज टीवी विल्कुल ही एक नए और फ्रेस कवर के साथ एक बार मैं फिर आपके सामने हाजिर हूँ दरशाल जुआ भात किरेंगे कोरॉणा को ले कर ले करके एक बार फिर से पुरे देश में चर्चा है इसके पीछे कारण Hernam ai एक वैक्सिन जो पुरे देश में लगा था वैक्सिन था कोवी्सिल्ड कोवी सेम्द्षी वैक्सिन आप लोगों में सभी और या भी समझेंगे कि क्या आपको सच में इस मामले को लेकर या कोमीञेर के साइड़िट को लेकर डրने के जुर० है या डरने के जूर्थ नहीं है इस पर लोगों के क्या विचार है या जो 입니다 सग यानके विचार है जो मीडिया रि υपोर्ट नुक्वेलर्जित बात करेंगे आप दियान से पूरे वीडियो के देखेंगा आपको एक एक बात करके हम क्लियर करते हैं देखिए दरसल में यह जो मामला उठा वह मामला UK या ब्रिटेन से उठा है यह जो है आपका UK जो ब्रिटेन है वहाँ पर एक कंपनी थी एस्टराजैनीका कंपनी जिसक्त को रोड़ा वायरस पूरे चरम पर था उस में क्या की कि इनवर्शीटी ओप आपको ग्रेट ब्रिटेन में ही है तो एस्टराजैन का कंपनी जो है इनवर्शीटी ओप ऑक्सफोर्ड उन दोनों ने मिलकर एक फर्मूला बनाने के लिए दो होता है को फर्मूला का जो जो बनाया गिया एस्टोजेन का कमपनी के दोरा nosso जारा किए की और वैक्सीन फिर बनाए वैक्सीन बनाने के बाद लोगों को लगाया गया, अब लगाने के बाद बहुत से लोग जहिर से बात है कि ठीकी हो रहे थे, लेकिन कुछ लोगों को sid effect हुआ, उसका, और वो जो side effect हुआ,वो side effect एक TTS कहलाया, देखिए TTS जो होता है, TTS अगर किसी को हो, तो उसमें आप मोटा मोटी बात ये समझें, इसके फूर फॉर्म में जाने के जुर्द नहीं है, TTS, अगर किसी में TTS का लक्षन है, तो इसका मतलब है कि उसके सरीर में खून के ठक्के जमेंगे, आप खून के ठक् जड़ाया तो कुछ लोग कोट में चले गें ब्रेटिस हाय कोट में चलें और वहां जाकर मामला दर्श कराया, तो वही मामला को लेकरके ज्यादा चर्चा है, तो सबसे पहले वहां, Great Britain वहां वियुके जो है, वहां पर Jamie Scott नाम के जो वहां के नागरिक है, उन्होने कोट मे या मतलब case दायर किया, British court में, British high court में उन्होंने case दायर किया, कि भाई जो है, हम जो यह vaccine जो लगवाय थे, इसका, Esta Krankenh 때문에 vaccine बना झा उसको जो हम लगवाय थे, तो उसको हमको उससे मेरा brain damage हुआ, हमारे में TTS का लक्षन आये था, ब्रेंड डेमेज हो गया और TTS के लच्छन लागतार बरकरार है जिससे हम जूज रहे हैं इनके केस करने के बाद वहाँ पर दरजनों लोगों ने दूसरे लोगों ने भी यहां पर प्रिटिस हाइड कोड में केस किया और हमने पर्मिशन लेकर के इस वैक्षिन को दिया था और खत्रे बहुत कम हैं ऐसा कहतर के अपना जवाब तलब की तो यह मामला आपका ब्रिटेन का था अब यह जो ब्रिटेन में मामला आया TTS वाला उसको उसका जो हल्ला हुआ वह आपको इंडिया ता क्या पूरे वर्ल् तो आप भारत में एक seram institute है और यह कहां है यह करते है तो अब जू है यह को सिरा में सिरूट को सिरेमिसिटूट इस फर्मूला को लेकर के जब यहां नाम कोवी दिया गया और नाम और यहीं कोवी सील्ट भारत के करोरो 새로 कोवicy लगाया गया in बाइर सी बात है कि जब एक खबर पूरे दुनिया में चर्चा में आई कि जो कोविट से लिया जो एस्टेजिन का कंपनी के जो फर्मूला पर आधारित जो लगवाए हैं जो उसका वैक्सिन जो लगवाए हैं उनमें टीटीएस के लक्षण यानि की खुन के ठके जमने जैसे लक्षण आ रहे हैं अब देखे खद्रा है कितना इसको लेकर के फिर जब चर्चा सुरी होई तो उस बात को समझते हैं तो जब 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 जो विविंडिया रिपोर्ट्स आई है उसके अंसार में बता रहा हूं कई अक्पारों का और कई वेबसाइट्स का ध्यान करने के बाद हम जो पाए उसमें यह बताया गया है कि देखे करीब करीब जब 10 लागों को लाख लोगों को यह वैक्सिन लगा ह दस लाख लोगों अगर वैक्सिन लगा तो उसमें से महत 13 से 15 अध्य पर्शेंट की बात हम ने कर रहे हैं 13 से 15 लोग जो है उन पर साइड इफेक्ट हो सकते हैं साइड इफेक्ट अगर उन पर हो रहा है, तो साइड इफेक्ट का मतलब क्या हुआ, वही TTS, कि TTS का लक्षन उसमें आएगा, यानि उनका खुन का ठकका जमना इस टाइब का लक्षन हैगा, अगर 10 लाक लोगों को अगर लगता है वैक्सिन, तो उसमें से 13 से 15 लोग ही सिर् आपको 12 लोग हो जाएगा, तो इसका जो 90 परसेंट हिस्सा है, वो लोग जो है, वो ठीक हो जा रहे हैं, वो सिंपल दवावा या जिस भी तरह से होता होगा, वो ठीक हो जा रहे हैं, बच रहा सिर्फ एक बेक्टी, इसी एक बेक्टी को में खत्रा है, यानि मिला जुला के आप देखिएगा, तो 10 लाख लोगों में से सिर्फ एक बेक्टी है, जिसको खत्रा इतना है कि हो सकता है कि उसकी जान चली जाए, अब इंडिया में मामला, तो आप यह समझ जाएए, कि 10 लाख लोगों में से सिर्फ एक बेक्टी को खत्रा है, ऐसा बताया गया है रिपोर इस सारा मामला लगातार चर्चा में आया है अब आप इस सारे बात के बीच एक चीज़ और समझे कि इस्टेजेन का जो है वह क्या कहते हैं वह यह का रही है कि भाई जो इन्वर्सिटी और पक्सपोर्ड के साथ मिलकर हमें तयार किये वैक्सिन को इसके साइड इफेक्स हो सक सकते हैं लेकिन यह बहुत ही दुरलब है ऐसा इस्टेजेन का है जो ब्रिटेन का जो हाई कोट है वहां पर उन्होंने अपना जो है पक्स रखा और यह बात उसने कह दिया है तो मिला जुला के आप एस समझे कि खत्रे बहुत कम है और साथी साथ एक चर्चा यह भी की गई है जो है विविन दॉक्टर्स लोग जो है वह चर्चा किये या यह बात बता रहे हैं मीडियस को कि देखे जब शुरू में जो वैक्सिन लगा तो स्टार्टिंग शुरुवाती दौर में खत्रे ज्यादा होते हैं तो अब भाई को लगवाये हुए कई साल भी चुके हैं तो आप नहीं के बराबर लगों मान के चलिए कि इस तरह का कोई खत्रा हो सकता है तो बहुत ज्यादा डरने की जोड़त नहीं है बाकी आप अपने बीविन नीज को देखते रहे हैं और अपने डॉक्टर से भी आप सला ले सकते हैं कि ऐसी इस्तिति में क्या किया जा सकता है तो यह चोटी सी एक डिपोर्ट थी हमने सोचा कि यह बहुत मुहत्फुन रिपोर्ट है और आप लोग के सामने हम दे बता सके तो अबाए नियूस यह अच्छा लगा होगा तो इसको आप लाइक कीजिए इसको ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए और हमारे चैनल मैं ब बहुत बहुत धन्यवाद.